हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका paper hacker channel में। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं बिल्कुल नया चैप्टर जिसका नाम है The World Is too mach with us, जिसके राइटर हैं विलियम वर्ड्सवर्थ। ठीक है, विलियम वर्ड्सवर्थ जो हैं वो नेचर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे माने गए हैं पोइट, क्योंकि इनका जो व्यवहार है वो नेचर के प्रति ज़्यादा रहा है। इन्होंने नेचर को बहुत ही ज़्यादा मान्यता दी है, प्रकृति को। ठीक है, तो इन्होंने इस अपनी पोयम, ये जो इनका सोनेट है, इसमें बताया है कि किस प्रकार से जो मनुष्य है वो नेचर से दूर होता चला जा रहा है, वह नेचर की सुंदरता को नहीं देख पा रहा है अपने जो समा-, समाज में जो भौतिक तत्व हैं उनकी वजह से। ठीक है, तो हम पहला स्टेंजा पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, फिर उसका रेफरेंस, कंटेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन मैं आपको आज करवाने वाला हूँ। ठीक है, चलिए, तो लाइन है, पहले स्टेंजा है जो ये है, The world is too much with us late and soon. यानी ये इतना अलग है और ये इतना अलग। The world is too much with us, इसका अर्थ है कि जो दुनिया है वो हमसे बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुकी है। दुनिया जो है, दुनिया का मतलब यहाँ से क्या है, प्रकृति से। जो प्रकृति है, जो दुनिया है, वो हमसे, मनुष्यों से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुकी है। क्यों? लेट एंड सून, इससे पहले भी, यानी कि इस समय से पहले भी और आने वाले समय में भी। Getting and spending we lay waste our powers, यानी कि हम कमाते रहे हैं और उड़ाते रहे हैं, कमाएंगे भी और उड़ाएंगे भी। हमने कमाया भी है और उड़ाया भी है, इस समय से पहले भी और आगे आने वाले समय में भी। We lay waste our powers, हमने अपनी जो सारी शक्तियां हैं वो बर्बाद कर दी हैं। Little we see in nature that is ours, हम जितना कुछ भी, यानी जो कुछ भी इस प्रकृति में देख पाते हैं वो बहुत ही थोड़ा है जो कि हमारे आसपास है और जो कि हमारा है। We have given our hearts away a sordid boon, हमने जो अपने हृदय को दूर कर लिया है, क्या कर लिया है? दूर कर लिया है और किसके समीप कर दिया है? भौतिक समाज के तत्वों के समीप लाके रख दिया है। आ सॉर्डिड बून, सॉर्डिड मीन्स होता है घिनौना, जो कि एक कैसा काम है? घिनौना काम है। रेफरेंस पढ़ेंगे। Wordsworth is the greatest priest of nature and has been honoured as its greatest worshipper. जो वर्ड्सवर्थ हैं वो ग्रेटेस्ट प्रीस्ट यानी कि महान पुजारी हैं ऑफ नेचर, प्रकृति के, एंड हैज बीन ऑनर्ड और उनको सम्मानित किया गया है as its, its greatest worshipper, इनके सबसे बड़े पुजारी के रूप में। He sees the presence of divine spirit, वह देखते हैं the presence उपस्थिति ऑफ डिवाइन स्पिरिट, दिव्य तत्वों की, in every object of nature, यानी कि प्रकृति के जो भी तत्व हैं, जो भी ऑब्जेक्ट हैं, उनमें वो दिव्य तत्वों का उपस्थितिकरण देखते हैं। This is why he is sad to see that man is becoming more and more. इसीलिए ऐसा है कि वह यह देखकर बहुत ही ज़्यादा दुखी हो रहे हैं कि मैन जो है मोर एंड मोर, ज़्यादा से ज़्यादा मैटेरियलिस्टिक, भौतिकवादी होता जा रहा है। एवरी डे, प्रतिदिन। He exhorts every man to come to nature and get the real peace. वह उपदेश देता है एवरी मैन, प्रत्येक व्यक्ति को, टू कम टू नेचर, वह प्रकृति के पास आए और गेट द रियल पीस, और जो वास्तविक शांति है उसको प्राप्त करे। Wordsworth is internally pained to note that man is turning away from nature. Wordsworth जो हैं वो आंतरिक रूप से पेंड हैं, यानी कि दुखी हैं, उनके अंदर दर्द छिपा हुआ है। टू नोट that, जो यह बताता है कि man is turning away from nature, जो मनुष्य है वो पीछे हो, लौट रहा है, किससे पीछे हो रहा है, फ्रॉम नेचर।
प्रकृति से। These opening lines express this dissatisfaction in his heart. ये जो ओपनिंग लाइंस हैं ये बताती हैं डिससेटिस्फैक्शन इन हिज हार्ट, उसके हृदय में यानी कि पोएट के हृदय में जो, जो संतुष्टि है उसको बताती हैं। ठीक है, कंटेक्स्ट देख लें। This sonnet is the monumental in the poetic works of Wordsworth. ये जो सोनेट है वो एक स्मृति है, एक स्मारक की तरह है इन द पोएटिक वर्क्स, जो भी पोएटिक काम किए हैं किसने, वर्ड्सवर्थ ने। बिकॉज क्योंकि it is the expression of his strong faith in nature. ये जो है ये एक्सप्रेशन है, उसका अनुभव है of his strong faith in nature, जो कि उसका भरोसा है किसमें, प्रकृति के अंदर। He is tired of growing materialistic tendency, वह थक चुका है, थका हुआ है ऑफ द ग्रोइंग बढ़ती हुई भौतिकवादी टेंडेंसी मीन्स होता है झुकाव, यानी कि इन दैट एज, इस समय में या उस समय में जब उसने लिखा था, उस समय के जो भौतिकवादी की तरफ लोगों का झुकाव बढ़ रहा था, भौतिक वस्तुओं की तरफ जो लोगों का झुकाव पड़ रहा था, बढ़ रहा था उस उम्र में, उस एज में, उसके लिए बढ़ते हुए को बताया है। सो ही वॉन्स, वह चेतावनी देता है द पीपल, लोगों को, to be aware of this habit, कि वो इस हैबिट, इस आदत से चेत जाएँ, अवेयर हो जाएँ, जान जाएँ। This worldliness has gripped man very strongly, ये जो दुनियादारी है, वर्ल्डीनेस मीन्स होता है दुनियादारी, इस दुनियादारी ने हैज ग्रिप्ड पकड़ लिया है कस के, मैन वेरी स्ट्रांगली। ठीक है, explanation. The poet's tortuous soul cries, जो पोएट की यातनापूर्ण, टॉर्टरस मीन्स होता है यातनापूर्ण, सोल आत्मा, क्राइज दैट रो रही है, इसलिए that the thirst of man for worldly things, is increasing every day, यानी कि दुनियादारी की जो चीज़ें हैं उनको लेकर मनुष्य की जो प्यास है वो बढ़ती जा रही है दिन पर दिन, प्रतिदिन, ठीक है। The only thing that he cares for, केवल वह चीज जिसके लिए वो केयर करता है, for is wealth and money, किसके लिए? धन, धन धान्य और पैसा के लिए, यानी कि वैभव और पैसे के लिए ही वह केवल केयर करता है। He is always busy in earning money, वह हमेशा व्यस्त रहता है पैसे कमाने में। एंड और प्लानिंग how, और योजनाएँ बनाता है, हाउ कैसे, to spend it for his comfort, कि कैसे वह इसे, इस पैसे को, इस मनी को अपने आराम के लिए, अपने वैभव के लिए, लग्जरीज के लिए यूज कर सकता है। Wordsworth declares that this habit, जो वर्ड्सवर्थ हैं ये डिक्लेयर्स बताते हैं दैट, यह निश्चित करते हैं दैट कि this habit, यह जो आदत है, is not fruitful in any way, यह किसी भी प्रकार से लाभकारी नहीं है। इन दिस वे, इस तरीके से, we were actually destroying our internal, हम वास्तव में डिस्ट्रॉइंग, नष्ट कर रहे हैं, आवर इंटरनल, हमारी आंतरिक पावर, शक्तियों, and this is the symbol of degradation, और यह जो चिन्ह है वो किसका है? मानभंग। मानभंग यानी कि हमारे आत्मा से सम्मान का जो मानभंग है उसका चिन्ह है। One more harmful result is, इसका एक और हार्मफुल यानी कि हानिकारक परिणाम है कि that we are going farther and farther, कि हम लोग जो हैं वो फार्दर एंड फार्दर हम होते जा रहे हैं, फार्दर एंड फार्दर दूर से दूर, यानी कि बहुत ज़्यादा दूर होते जा रहे हैं, फ्रॉम द इंजॉयमेंट, जो आनंद है किसका, ऑफ नेचर ब्यूटी, यानी कि प्राकृतिक चीज़ों का, यानी प्राकृतिक सुंदरता का जो अनुभव है, आनंद है, उससे हम दूर होते जा रहे हैं। This is the most dangerous and lamentable situation, यह सबसे ज़्यादा खतरनाक और दुखनीय सिचुएशन, स्थिति है। रिमार्क तो कंक्लूजन भी कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। The love of nature in Wordsworth, And his dislike of worldliness is quite obvious. ठीक है, जो प्रकृति के लिए प्रेम है वर्ड्सवर्थ का और उसका जो डिसलाइक घृणा है वर्ल्डली, वर्ल्डलीनेस, दुनियादारी के, दुनियादारी की चीज़ों के प्रति जो उसकी घृणा है और नेचर के प्रति जो उसका प्यार है, प्रेम है, is quite obvious, कुछ हद तक सही है। These opening lines, यह जो ओपनिंग लाइंस हैं, have become proverbial in literature. ये कैसी हैं? लौकिक हैं। प्रोवर्बियल मीन्स लौकिक हैं, किसमें? नेचर, लिटरेचर में। The poet indirectly inspires the people to return to nature because it is the only friend to support him. Poet जो है वो इनडायरेक्टली यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से ये लोगों को बता रहा है कि वो वापस आ जाएं प्रकृति की ओर, क्योंकि अंत में जाकर प्रकृति ही मनुष्य की सबसे अच्छी दोस्त बनेगी। ठीक है, तो आज हमने दूसरे पहला स्टेंजा इस चैप्टर का कर लिया है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दूसरा स्टेंजा लेकर, और हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बताता आ रहा हूं कि जितना हो सके आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।